हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ अरबी के पत्ते, जिसे chamkura भी कहा जाता है, हमारे यहाँ पर chamkura कहा जाता है, तो उसके पत्तों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैंने इसे पाँच स्टेप में स्टेप बाय स्टेप आपको बताया है, अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप इजीली बना पाओगे। सिंपल सी रेसिपी है, तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाएं। मैंने यहाँ पर अरबी के पत्ते लिए हैं, चमकुरे के पत्ते मैंने यहाँ पर लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे एक कॉटन के कपड़े से या किसी भी किचन टॉवेल से अच्छे से इसे हम साफ़ कर लेंगे। इन सभी पत्तों को हम अच्छे से सुखाएंगे और इसे हम साइड पर रख देंगे। मैंने सभी पत्तों को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम इसे साइड पर रख देते हैं। अब हम चलते हैं हमारे दूसरे प्रोसेस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर एक कप बेसन का आटा लिया है। मेरे पास बारह अरबी के पत्ते हैं, इसलिए मैंने एक ही कप बेसन लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। उसके साथ ही हम इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर और हाफ टी स्पून ही जाएगा हल्दी पाउडर। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर इसके अंदर ऐड करने से जो खटास उसके अंदर होती है उससे गला ख़राब नहीं होता। आप उसके जगह पर नींबू का जूस या इमली का गुदा भी डाल सकते हो। अब हम इसके अंदर थोड़ी सी अजवाइन क्रश कर कर डाल देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ज़ीरा ऐड कर देंगे। अब हम इसके अंदर आधा चम्मच सौंफ का दरदरा कूटा हुआ पाउडर ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। मैं चम्मच के हिसाब से इसलिए बताती हूँ क्योंकि नॉर्मली हमारे घर में चम्मच इजीली मिल जाता है, तो, तो आपको भी आसानी होगी समझ जाने में। सभी ड्राई मसाले हमने आटे में ऐड कर दिए हैं। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल बना लेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है वरना इसके लम्स बन जाते हैं या तो फिर आपको इसकी कंसिस्टेंसी का थोड़ा अंदाज़ा नहीं होगा, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसे हमें ज़्यादा ना थिक बनाना है ना ज़्यादा पतला। एक कप आटे के लिए मुझे आधे कप से थोड़ा कम ही पानी लगा है। आप देख सकते हो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारी होनी चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा हो बैटर ना ज़्यादा पतला। मिश्रण हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसे साइड पर रख देते हैं। अरबी के पत्तों को हमने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया था पहले, तो ये अच्छे से अब सूख भी गए हैं। तो अब हम इसके अंदर जो फिलिंग हमने बनाई है बेसन के आटे की, वो हम इसके अंदर लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पर छः पत्ते लिए हैं, आपको भी कम से कम पाँच या छः पत्ते लेने होंगे, तभी इसके लेयर अच्छे बनकर आएंगे।
सभी पत्ते सेम साइज़ के तो नहीं आते, कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। तो आप अपने हिसाब से एक ही साइज़ के थोड़ा निकाल लो और एक तरफ थोड़ा छोटे वाले बना लो और एक इसमें थोड़ा बड़े वाले बना लो। अभी मैंने पूरे पत्ते छोटे वाले लिए हैं तो एक के बाद हम इस तरह से छः पत्ते के ऊपर लेयर लगा लेंगे। हमें पत्ते के उल्टे तरफ से इसे बैटर लगाना है क्योंकि सीधे तरफ से आपको नहीं लगाना है। तो आप देख सकते हो मैं उल्टे तरफ से ही इसे पूरा बैटर लगा रही हूँ, क्योंकि जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो जो सीधी वाली जो साइड है वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए। इसी तरह से सभी पत्तों को मैंने लगा लिया है। अब हम इसे फोल्ड कर देते हैं। तो आप इस तरह से इसे फोल्ड कर सकते हो, या मैं आपको दो तरीके बताऊंगी फोल्ड करने के, जिससे कि ये खुलेंगे भी नहीं और अपने साइड से ये छोड़ेंगे भी नहीं। जैसे कि आप देख पा रहे हो इस तरह से आपको फोल्ड करना है। हमने एक तरह से फोल्ड कर लिया है। अब मैं आपको दूसरी तरह से बता देती हूँ। मैंने दूसरे पत्तों के ऊपर भी आटा लगा लिया है। मेरे पास पूरे बारह पत्ते थे तो उस हिसाब से मैंने छः छः कर कर दोनों में ऐड कर दिया। तो अब हम इसे दूसरी तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो मैं आपको दोनों तरीके बता रही हूँ, आप इजीली बना पाओगे। इन दो तरीकों से आप इसे फोल्ड कर सकते हो, इससे ये खुलेंगे भी नहीं और ये अच्छे बनेंगे। मैंने एक पॉट में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इस तरह की एक छन्नी लेनी है आपको, जिससे कि हम इसे Steam दे सके। तो उसके ऊपर मैं oil ग्रीस कर रही हूँ और इसे हम इसके ऊपर रख देंगे। उसके बाद हमने जो रोल कर कर रखे हैं arbi k patte के, वो हम इसके ऊपर रख देंगे और इसकी लीड लगाकर हम इसे 10 मिनट का Steam देंगे। 10 मिनट हो गए हैं तो अब हम इसे ओपन कर कर देख लेते हैं और इसका गैस का फ्लेम जो है हमें ऑफ कर देना है। इसे अब हम ठंडा होने देंगे। आप चाहो तो इसे फ्रिज में भी ठंडा होने दे सकते हो, तभी ये सेट अच्छे से होंगे। आप गर्म जब हो arbi k patte जब हमने Steam दिया हो उसे, तो उसको गर्मा गर्म कट नहीं करते, उसे अच्छे से हमें ठंडा कर लेना है। उसके बाद ही हमें इसे कट करना है। हमें इसे कट कर लेना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और ना ज़्यादा पतला। कुछ इस तरह से हमें कट कर लेना है। आप देख सकते हो इसके लेयर अच्छे बनकर आए हैं, तो इसीलिए मैंने आपको कहा था कि पाँच या छः पत्ते आपको लेने पड़ेंगे, तभी इसके लेयर जो हैं वो परफेक्ट बनकर निकल आएंगे। मैंने सभी पत्तों को कट कर लिया है। अब हम चलते हैं इसके अगले स्टेप की तरफ। अब हमें कढ़ाई या पॉट जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो ले लेंगे। उसके अंदर हमें oil ऐड कर देना है। साथ ही उसके हम इसके अंदर राई ऐड कर देंगे। राई जब तड़कने लगे तब हम इसके अंदर ज़ीरा ऐड कर देंगे। ज़ीरा भी अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसके अंदर करी पत्ता ऐड कर देंगे। तो इसे मैंने कट कर कर ऐड किया है ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए और ये ज़्यादा मुंह में ना आए। उसके बाद हम इसके अंदर til ऐड कर देंगे। तो til मैंने दो चम्मच ली है। और उसके बाद हमने जो arbi k patte बना कर रखे थे कट कर कर, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। हमें इसे फ्राई नहीं करना है, इसी तड़के में हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये क्रिस्पी नहीं हो जाते।
इसी तरह से आपको इसे चम्मच हिलाते हुए इसे भूनना है जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते और इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। अब हम इसके अंदर हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। धनिया हमने लास्ट में इसलिए ऐड किया है ताकि धनिया का कलर जो है वो चेंज ना हो और वो हरा भरा अच्छे से दिख जाए। इसी तरह से आपको भूनना है। आप चाहो तो शालो फ्राई भी कर सकते हो और उसके बाद इसे तड़का भी लगा सकते हो। उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है और ये काम इंस्टेंट हो जाता है और इसमें टाइम ज़्यादा लगता भी नहीं है और ये अच्छे से भून जाता है। उसके बाद हम इसमें लास्ट में चाट मसाला पाउडर ऐड कर देंगे और इसका फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस हमारे जो arbi k patte हैं वो रेडी हो गए हैं। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से चीज़ें जो है खाने में परफेक्ट बनती हैं। जब हम बना ही रहे होते हैं तो उसे क्यों ना परफेक्ट बनाया जाए। आप देख सकते हो इसके लेयर कितनी अच्छी आई है और इसका कलर कलर भी कितना परफेक्ट बना है। आप देख सकते हो ये कितने अच्छे लग रहे हैं। खाने में भी ये बहुत टेस्टी है और आपका गला भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसमें कोई भी खट्टी चीज़ आप इसमें डाल दो तो ये इससे गला ख़राब नहीं होता। ये टिप आप याद रखो। आप इसे ऐसे ही खा सकते हो या दाल के साथ इसे सर्व कर सकते हो। ये बहुत मज़े के लगेंगे और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा हैं। आई होप कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर देना और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। Stay tuned with me guys for the more recipes. Bye bye. Allah Hafiz. Thanks for watching.